एक तरफ हिंदुस्तान में पाकिस्तान के मुसलमानों की नागरिकता के लिए हंगामा मचा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान है जहां हिंदुओं पर होने वाला अत्याचार थमने का नाम नहीं ले रहा। और अब तो खुद पाकिस्तान के ही मशहूर क्रिकेटर शोएब अख्तर ने इस बात का खुलासा कर दिया है कि उनके यहाँ हिंदुओं के साथ बर्बर व्यवहार होता है। रावलपिंडी एक्सप्रेस नाम से मशहूर पाकिस्तान के तेज गेंदबाज शोएब अख्तर ने एक चैट शो के दौरान इस बात का खुलासा किया और बताया कि किस तरह से पूर्व स्पिनर दानिश कनेरिया के साथ इस वजह से भेदभाव किया गया क्योंकि वो हिंदू था। अख्तर ने कहा कि टीम के खिलाड़ी दानिश कनेरिया को लेकर ये तक कहते थे कि दानिश उनके साथ खाना क्यों खाते हैं। अख्तर का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आइए आपको दिखाते हैं कि शोएब अख्तर ने आखिर क्या कहा। इस वीडियो में शोएब अख्तर बताते हैं कि मेरे करियर में जो दो तीन बंदों से झगड़ा हुआ, जब उन्होंने कराची, पेशावर और पंजाब की बात की तो मुझे बहुत गर्मी आती थी। यार कोई हिंदू है ना, वो खेलेगा, उसी हिंदू ने टेस्ट सीरीज जिताई। शोएब के इतना कहते ही चैट शो में मौजूद डॉक्टर रियाज ने कहा, दानिश कनेरिया ने जिताई। इसके बाद शोएब ने कहा, बात खुल जाएगी, लेकिन बता दूं कि कुछ प्लेयर ने मुझसे ये तक कहा कि दानिश यहाँ से खाना क्यों ले रहा है। मैंने उनसे कहा कि मैं तुम्हें यहाँ से उठाकर फेंक दूंगा, कप्तान होंगे तुम अपने घर के, वो तुम्हें छह छह विकेट लेकर दे रहा है। इंग्लैंड में दानिश और शमी ने ही हमें सीरीज जिताई थी। शोएब ने कहा कि दानिश हिंदू था, इसीलिए उसके साथ नाइंसाफी हुई। कुछ प्लेयर्स को तो इस बात पर भी ऐतराज था कि वो हमारे साथ खाना क्यों खाता है। इसी चैट शो में मौजूद राशिद लतीफ़ ने कहा कि यूसुफ योहन्ना को भी ड्रेसिंग रूम में काफ़ी तंग किया जाता था क्योंकि वो ईसाई थे। जब तक वो इस धर्म में थे उन्हें परेशान किया जाता रहा। हालांकि बाद में उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया और मोहम्मद यूसुफ बन गए। पाक क्रिकेटर का ये video B J P I T cell के हेड अमित मालवीय ने भी शेयर किया है और ट्वीट करके कहा कि अगर एक अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी के साथ पाकिस्तान में इतना बुरा व्यवहार होता है क्योंकि वो हिंदू है, तो आप सोच सकते हैं कि पाकिस्तान में गैर मुस्लिमों की हालत कैसी होगी। और अगर सी ए ए से भारत में ऐसे लोगों को शरण मिलती है तो मुसलमानों, कांग्रेस और वामपंथी इसका विरोध क्यों करते हैं। जाहिर है शोएब अख्तर का ये वीडियो ऐसे समय में आया है जब देश में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जबरदस्त विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं, जबकि केंद्र सरकार ये साफ कर चुकी है कि इसका संबंध भारत के मुसलमानों से नहीं है। ये सिर्फ पीड़ितों को नागरिकता देने के लिए है, ना कि किसी की नागरिकता छीनने के लिए। लेकिन फिर भी देश भर में इसका विरोध देखने को मिल रहा है।
शोएब अख्तर के इस खुलासे से साफ हो गया है कि पाकिस्तान लाख अपना काला सच छुपाने की कोशिश करे, लेकिन सच एक ऐसी रोशनी की तरह होता है जिसे कोई काली अंधेरी रात छुपा नहीं सकती। भारत तो हमेशा से ही ये कहता रहा है कि पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों के साथ अत्याचार होता है।